Welcome to SSC Made Easy. दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट अपडेट देनी है आप सभी को। हालांकि ये वीडियो बनाने की मेरी इच्छा नहीं थी कि हो सकता है कि कुछ लोग डीमोटिवेट हो जाएं, लेकिन हम मोटिवेटेड रहें या डीमोटिवेटेड रहें, इससे रियलिटी बदल नहीं जाती। तो हम अगर रियलिटी का सामना करते हैं तो हमारे लिए अच्छा होगा। फर्जी मोटिवेशनल कहानियाँ सुन के मोटिवेटेड रहने का कोई मतलब नहीं है। रियलिटी को फेस करें, उसके अकॉर्डिंग अगर हम अपनी प्लानिंग बनाएं तो वो ज़्यादा हमारे लिए अच्छी रहती हैं। SSC CGL 2022 Mains की एग्जामिनेशन और उसके साथ साथ उसी के आसपास होने वाली जो हमारी परीक्षा है SSC CHSL 2022 की प्री की एग्जामिनेशन डिले हो सकती है, पोस्टपोन हो सकती है। और कट ऑफ पे भी बात करेंगे, इसका असर कट ऑफ पर भी होगा। SSC CGL 2022 प्री की जो कट ऑफ आने वाली है उसका कारण क्या है, जो चीज़ें हो रही हैं आपके सामने हो रही हैं और बहुत ही बड़े लेवल पे हो रही हैं, भले वो मीडिया हमें ना दिखाएं या हम सिचुएशन को जज ना कर पाए घर में बैठे हुए। आप देख सकते हैं कि China reported 37 million Covid cases in a day, एक दिन में शेटरिंग ग्लोबल रिकॉर्ड, मतलब अभी तक के जितने ग्लोबल रिकॉर्ड थे वो टूट गए एक ही दिन में। 37 मिलियन कोविड केसेस बहुत बड़ा नंबर है ये। अगर वहीं दूसरी बात करें तो 37 मिलियन कोरोना वायरस केसेस, ये तो लिखा गई है largest single day spike over, एक ही दिन में सबसे ज़्यादा सिंगल डे में सबसे ज़्यादा स्पाइक हुआ है। और यहाँ पर कोरोना वायरस अपडेट में ensure regular supply of oxygen, centre tells states amid preparation to curb any spike. Central government ने सभी स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट को ये ऑर्डर जारी किया है कि आप जो ऑक्सीजन का सप्लाई है उसको बरकरार रखें, मतलब उसमें कोई कमी ना आने पाए जो पहले से आई है, मतलब सीधा सीधा वार्निंग दी जा रही है सरकार के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट को। 6 new Covid cases in Gujarat, जो बी एफ सेवन इस बार का जो वेरिएंट है, 6 नए केसेस गुजरात में आए हैं। इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट में अपडेटेड हैं तो आपको पता होगा पिछले 2 दिनों में जो इंडियन शेयर मार्केट है वो पूरा का पूरा धाराशाही हो गया, बहुत बड़ा क्रैश आ गया है। 15% के आसपास शेयर मार्केट एक ही दिन में टूट गया है, तो जितने शेयर थे वो डाउन हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि इतने बड़े लेवल पर अगर ग्लोबल इवेंट हो रही है, जो बड़े-बड़े शेयर हैं अदानी पोर्ट जैसे, वो काफ़ी ज़्यादा एक ही दिन में 15% डाउन आ गए हैं। तो उसका कारण है, अगर ये तो चलो जो मैं आपको ये सब दिखा रहा हूँ ये सब न्यूज़ है, वर्ल्ड लेवल पे क्या चीज़ें हो रही हैं। अगर लेकिन अगर शेयर मार्केट को भी अगर हम कंपेरिजन करें तो वहाँ पर मैथ्स होता है, सीधा का सीधा आंकड़े होते हैं, तो आंकड़े कभी झूठ नहीं बोलते हैं। वर्ल्ड लेवल पे जो चीज़ें होने वाली हैं वो सीधा उसका असर ग्लोबल मार्केट पर, शेयर मार्केट पे पड़ता है और वो अचानक से धाराशाही हो रहे हैं पूरे इंडिया, पूरे इंडिया के साथ साथ पूरे वर्ल्ड के मार्केट। तो ये कोविड नाइन्टीन के आने वाले खतरे को प्रदर्शित करता है। इसके अलावा आप अगर हम बात करें तो अगर आपको पता होगा कि जब पिछली बार कोविड आया था तो उस समय भी स्टार्टिंग में लोग इतने मतलब चिंतित नहीं थे। लेकिन जब एक बार वेरिएंट आता है, वो कौन सा म्यूटेशन लेके आ रहा है इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी नहीं होती है कि ये जो म्यूटेशन नया आने वाला है वो कितना घातक हो सकता है। जब कोविड वन हुआ था 2020 में, वो उस समय जो लॉकडाउन हुआ था तो उसका जो म्यूटेशन था वो उसने जो बुजुर्ग लोग थे उनके ऊपर अटैक किया था, यूथ को अटैक नहीं किया। लेकिन जब कोविड टू आया, जब दूसरी बार लॉकडाउन हुआ, तो उसका उस समय का जो वेरिएंट था वो बुजुर्गों पर अटैक नहीं कर रहा था, बल्कि बच्चों और यंगस्टर्स पे अटैक कर रहा था। जो यंग लोग थे वो मर रहे थे। तो इस बार का जो वेरिएंट है वो बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है और इसको फैलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप देख रहे होंगे कि गुजरात में केसेस आ चुके हैं कोरोना के, दिल्ली में केसेस पकड़े गए, राजस्थान में पकड़े गए, केरला में पकड़े गए, आसाम में केसेस रिपोर्ट हुए हैं। तो अलग-अलग स्टेट में केसेस आ रहे हैं और ऐसा पिछली बार भी कम केसेस आते थे, लेकिन धीरे-धीरे केसेस बढ़ते जाएंगे। अगर ये स्पाइक बहुत ही तेज़ी से बढ़ता है तो हो सकता है जनवरी फरवरी कहीं भी किसी भी टाइम ये पीक आ सकता है। तो ऐसे समय में आप सभी को पता है कि एग्जामिनेशन होना पॉसिबल नहीं होता है। और दूसरी बात तो स्वाभाविक सी बात है, तो इस सिचुएशन में मुझे लग रहा है कि अगर ये केसेस मुझे नहीं लगता कंट्रोल में आएंगे, एक बार इनका अगर केसेस नया म्यूटेशन नया वेरिएंट आ रहा है तो वो एक बार पूरे वर्ल्ड लेवल में फैलाएगा ही। इसके पहले भी फैला है जितने भी वेरिएंट आए थे, और ये जो नया वेरिएंट आया है ये भी फैलेगा। हालांकि लोग घबराए नहीं, इसलिए सरकार ज़्यादा मीडिया में ये सब चीज़ों को बताती नहीं, जिससे लोग घबराए नहीं। ये फैलने वाला तो है, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि कब फैलेगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा इसको फैलने में। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि जो ये मेंस एग्जामिनेशन है सीजीएल 2022 मेंस और सीएचएसएल 2022 प्री, ये डिले हो सकता है। और दूसरा अगर हम कट ऑफ की बात करें SSC cgl 2022 प्री के कट ऑफ के बारे में, तो आप सभी को पता होगा कि इस बार जो हमें बताया गया है और जो जिसकी पॉसिबिलिटी भी लगती है कि एसएससी लगभग 4 लाख लोगों को क्वालिफाई कर सकती है मेंस एग्जामिनेशन देने के लिए। लेकिन अगर ये सिचुएशन रही कोविड वाली, जिसके बारे में हम श्योर नहीं हैं, तो यहाँ पर ये जो 4 लाख की संख्या है इसको रिड्यूस किया जा सकता है। अब एसएससी पर डिपेंड करता है कि ये रिड्यूस करके इसको 3 लाख करती है, 2.5 लाख करती है, 2 लाख करती है, या पिछली बार की जगह 1.5 लाख करती है। लेकिन मुझे लगता है कि जो ये 2 लाख या 1.5 लाख ये तो पॉसिबल नहीं होगा, या 4 लाख या 3 लाख से थोड़ा कम कैंडिडेट को बुला सकती है। तो इस सिचुएशन में कट ऑफ थोड़ा हाई जा सकता है, 5 10 8 10 नंबर जितना, बहुत ज़्यादा भी हाई नहीं जाएगा, 8-10 नंबर जितना जाएगा। तो ये सारी सिचुएशन थी आपके सामने। तो इसको टारगेट, इसको मैं नहीं कहता हूँ कि इसको मान लीजिए कि ये होगा ही, लेकिन कहीं ना कहीं एक थॉट प्रोसेस रखिए कि कुछ भी हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी प्लान करके चलिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।